महराजा धिराज सिंग सो रहे हैं यह है तिपले पार्क और हम लोग चलके अंदर देखते हैं वन बिहार भूनने के लिए आप यह जीव भी बुक कर सकते हैं जहां फेमस मूवी जैग अंगाजल इसी घर में उसके सुटिंग होई थी प्राउन में राजमीती मूवी का एक स्टीन सूट हुआ था वर्पदर डैम्ट जस सामने यह ताज हुटर थी है हम लोग घूमने के लिए रेडी हो गये हैं और यह है मेरी टीम देखें मिस्टर बगेर, मिस्टर बगेर के छोटे भाई और उनके दोस्त तो फिर चलते हैं अब घूमने, तो गाड़ी स्टार्ट हो गई है घूमने चाने के लिए तो फिर चलिए देखने हैं हम कहा जाते हैं अब और का कैस खतम हो गया, मिस्टर बगेर गया है कैस निकालने और हम यहां खड़ेओं के उनका वेट करें देखिए कितना टाइम लगता है फिर कैस निकाल के फिर आगे हम आपसे मिलते हैं अब हम लोग चलिए जबी से निकलते हैं कि मैं आपको इस जगह दिखा रही हैं जहां फेमस मुवी जय गंगाजल जिसमें प्रियंका चोपड़या थी इसी घर में उसकी सुटिंग होई थी पिर चल दिए हमको देखिए यह वोग राउंड है जहां राजनीती मूवी की सुटिंग होई थी जैसा कि मैं बता दूँ फेमस मुवी राजनीती राजनीती की सुटिंग भोपाल में होई थी यह वही जगह है जहां अर्जुन रामपाल और नाना पाटेकर ने घठासर दिया था और यहीं पे यहीं पे रैली निकाली थी यह देखिए कि बड़ा ग्राउंड है और हम लो अब निकलते हैं अब चकते हैं जहां हमें घूमने जाना जैसा कि हम लोग जानते हैं मोपाल जीलो का सहर है यह जो जील दिखाई दे रहे हैं बड़ा डेम पे बना है फद्वदर डेम के जस्ट सामने ही ताज कुटर भी है यह भूपाल का फेवज कुटर है भूपाल तो सच में बहुत सुंदर है सब को एक बार भूपाल जरूर घूमना चाहिए हम लोग बहुच गये देखिए आगे आपके के लिए बड़ने हाई कर दो कि अगया जा रहे हैं टिकट लेने अंदर तब तक यहां कुछ नोटिस बोर्ड में इंवर्मेशन लगी है मैं आपको बता देती हूं क्या कितना है पन बिहार में पैदल जाने के लिए 20 रुपे लगेगा आप देख रहे हैं दो पईया बाहन के लिए यहां 60 रुपे लगेगा बाकी डिटेल आप वीडियो पॉस करके पढ़ सकते हैं यहां कौन-कौन से प्रजाती है उसके भी इंफार्मेशन यह डाली गई है तो चलिए हम लोग टिकट लेके अब अंदर चलते हैं यह देखिए टिकट लेता ही पाटी बदल ली गई यह बंदर अब हमें यहां पर देखिए यह पहला जानबर मिला वह देखिए ठर्ण में लगता यह भी धूप से एक रहे हैं यह आराम से सो रहे हैं पानी से बाहर आके चले आगे चलते हैं फिर देखिए यह सू रहा है यह क्या है यह यह एली केटर हैं तो यह यह है चलिए अब चलते हैं आगे और आप पर इखादें आप क्या मुझे देखने को मिला यह है तितली पार्क और हम लोग चलके अंदर देखते हैं ओहो यह देखी एक तितली तो फैनली दिखी यह तो मेरे से जादा स्पीट में भाग रही है वीडियोस बनाने के इनकी कोशीज करें लेकिन साइज में पता चल जा रहा है यह देखिए यह ज़स्ट अभी आकर के बैटी होई है तितली पार के जाद सामनी यह इसनेक पाक चल यह चलती हैं यहां देखते हैं कौन-कौन से साब है इसको नाम दामन है यह दामन सनेक है इसको रैट सनेक के नाम से भी जाने जाता है यह देखिए रसल वाइपर है यहां पर बहुत सारे साम थे सबका वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं था इसलिए हम लोग साम देखकर के आगे जाने दूसरे जानवर देखिए यह देखिए हिरन एक को देखिए आगे भी है वो आगे कही सारे है यह इधर पास में है देखिए अब आगे चलते हैं आप वन भी हर गूमने के लिए जीब भी बुक कर सकते हैं जो की टिकर काउंटर के पास से ही मिलेगी देखिए लोग इस पे बैट करके एकदम मजे ले रहे हैं यह देखिए मुझे हराते हुए जीब भी आगे निकल गई यह देखिए एक और चील इसे अपर लेख भी बोलते हैं बड़ा ताला भी बोलते हैं वन पिहार इसी जील के किनारे बना हुआ है यह वाइल टाट्वाइस हैं यह बहुत चोटे-चोटे हैं इनसे तो मैं जीती सकती हूँ अब यहाँ से ली निकलते हैं और आगे चलते हैं यहाँ वाइट थाइगर है चले आंगी सलते हैं मिलता है कि ऱीए वाइट तैंग कि में करता हुआ एन दो कि खालू इरो तो देखने को नहीं मिला है तो ट्राउन ताइगर मेंदो 13 knapp में से सो यह इसको सोने देते हैं और हम लोग दूसरा जानुवर गेखने करते हैं नहीं है। लगबक 3 क्रोमीलर का एरीया है। लगबक जानुवर हम लोग सारे देखी लिए हैं अब देखते आगे क्या है। आगे चलके देखते हैं आगे कोई जानवर है, है भी कि नहीं है, चलिए देखते हैं, देखिए ये बालू मौई मौई कर रहा है, मौई मौई, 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 लगता है मैडम गुस्से में है ये लोग आपस में सुला करते रहेंगे हम लोग यहां से निकलते हैं बबर सेर के बाद अब कोई जानवर नहीं है अब यहां से बहां निकलते हैं क्योंकि एंड पॉइंट आ गया है तो मिलते हैं अब आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए वीडियो को लाइक करिए जो चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं वो जाकर के प्लीज प्लीज चैनल को सस्क्राइब करिए और अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ सेर करिए बाबाई